अब देखिए, यहाँ है इजराइल और यहाँ है लेबनान। बेचारा बहुत दिनों से दोनों में टेंशन पूरा एकदम चल रहा था, तो जैसे तैसे सारा दुनिया समझा बुझा के समझौता करके दोनों में सीज फायर करवाया। अब जैसे ही उधर सीज फायर हुआ, एगो नया टेंशन शुरू हो गया। कहाँ? सीरिया में। सीरिया में हो गया सिविल वॉर। अब जैसे ही सीरिया में सिविल वॉर हुआ तो सीरिया को किसका याद आया कि पिछला बार हमारे यहाँ जब सिविल वॉर हुआ था तब पुतिन साहब हमको बहुत मदद किए थे, तब भैया पुतिन जरा हमको एक बार फिर मदद कर दीजिए। तब पुतिन साहब बोले कि भाई देखो, हम अपने अभी अलग टेंशन में है, यूक्रेन हमको परेशान किए हुए है, तो तुम जो है थोड़ा अपना अभी देख लो अलग से। तो इस बार जो है उसका मदद करने के लिए कौन आया है? ईरान आया है सीरिया का मदद करने के लिए। अब ईरान का नाम सुन के इजराइल सोच रहा है कि कितना मेहनत से जो है हम इधर अपना लड़ाई शांत करवाए थे, सारा समझा बुझा करके जो है हम ले गए थे, अब बोले थे कि अब लड़ाई नहीं करेंगे, अब फिर से ईरान आ गया। तो सीरिया में जो सिविल वॉर है उसका क्या कारण है, उसके लिए जो है किसको फायदा है किसको नुकसान है, अब मेन जिम्मेदार कौन है, इस पे आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो अगर हम लोग बात करें सीरिया का, तो सीरिया में चल रहा है वंशवाद, यानी कि एक राष्ट्रपति हैं, वो मरेंगे तो उनके पुत्र राष्ट्रपति बनेंगे, वो मरेंगे तो उनके बेटा राष्ट्रपति बनेंगे, यानी ये सिस्टम चलता आ रहा है। तो वहां के जो प्रो डेमोक्रेटिक लोग हैं, यानी जो ये चाहते हैं कि यहाँ भी डेमोक्रेसी आ जाए, सीरिया में डेमोक्रेसी रहे, वो लोग क्या किए, आंदोलन छेड़ दिए। किसके खिलाफ? वहां के राष्ट्रपति के खिलाफ। राष्ट्रपति कौन है? बशर अल असद नाम है उनका। तो उनके खिलाफ जो है आंदोलन छेड़ दिया गया। अब सिविल वॉर का क्या-क्या परिणाम हो सकता है 2024 में हम लोग देख चुके हैं। श्रीलंका में हम लोग पहले देख रहे थे कि श्रीलंका में वह आपका सिविल वॉर हुआ तो वहां एकदम तख्ता पलट हो गया, सब राष्ट्रपति के घर पे चढ़ गया था, पूरा जो है कुर्सी टेबल टांग के ले गया। उसके बाद बांग्लादेश में सिविल वॉर हुआ, वहां भी शेख हसीना को उखाड़ के फेंक दिया गया, बेचारी भारत आके रह रही हैं, वहां भी सब टेबल पंखा कूलर एसी खाना ताना सब जो है टांग करके ले गया था। अब सिविल वॉर का ये सब परिणाम है, तब बेचारा ये भी डरे हुए हैं। अब डरे हुए हैं तो किसी ना किसी का मदद तो लेंगे ही। अब टेंशन में बेचारे ईरान का मदद ले लिए। अब आंदोलन का अगर बात करें तो सीरिया में अभी आंदोलन कहां तक पहुंचा है, तो देख लीजिए, यहाँ है सीरिया में एक जगह नाम है अलेप्पो। अलेप्पो में जो है आंदोलनकारियों का कहा जा रहा है कि कंट्रोल हो गया है। अब अलेप्पो में कंट्रोल होने से टेंशन ईरान को भी है, टेंशन इजराइल को भी है, दोनों को टेंशन है। तो ईरान अगर मदद करने आ रहा है तो ऐसा नहीं कि मंगनी में मदद कर रहा है, उसका भी अपना फायदा है। अब फायदा कम कहिए, मतलब उसको भी अपना जान बचाना है। कैसे जान बचाना है, तो यहाँ पे एक जगह है अल सफीरा। अल सफीरा में ईरान का इंडस्ट्री है।
इंडस्ट्री सीरिया का ही है, ईरान का वहां पे मिसाइल वगैरह बनता है और जीपीएस वाला मिसाइल कि जहां का नाम लिख के डाल दिए वहीं जाके फूटेगा, तो उस तरीके का मिसाइल यहाँ बनता है। साथ में वहां पे केमिकल वेपन भी बनाया जाता है उस इंडस्ट्री में, ईरान का ही बनता है। तो अब सोच लिए कि अगर ये आंदोलनकारियों के कंट्रोल में आ गया तो फिर दो गो देश तो सीधा जो है निशाने पर रहेगा, एक आ जाएगा ईरान और दूसरा आ जाएगा इजराइल। तो इसलिए ईरान क्या किया कि बोला चलिए भाई हम आपका मदद कर देते हैं। अब ईरान आया मदद करने के लिए तो जो है इजराइल का पुराना दुश्मन है वो, कि ईरान अगर घुस गया मतलब इजराइल बेचारा चाहता है कि हम शांत रहें, लेकिन उसको कोई रहने नहीं देता है। अगर ईरान नहीं भी आएगा तब भी जो है उसको टेंशन है, ईरान आ गया तब भी उसको टेंशन है। मतलब हर तरफ से जो है इजराइल फिर से इस वॉर में जो है कहीं ना कहीं शामिल होना पड़ेगा। आ हो गया बेचारा, जब आया ये लोग जो है अलेप्पो पे कंट्रोल किया तो पूरा जो है एकदम से एयर स्ट्राइक मार के एकदम धुआं धुआं कर दिया इजराइल। बोला कि हम ये सब जो है होने नहीं देंगे, आप लोग जो है सब अपना टेंशन अपने पास में रखिए। अब इजराइल का टेंशन क्यों है, इजराइल बेचारा परेशान काहे है? तो इजराइल का सबसे बड़ा अगर परेशानी है कि वो जान रहा है कि अगर हम नहीं करेंगे तो जो सीरिया वहां का सैनिक लोग तो एकदम कमजोर है, वहां के सैनिक में ऐसा कोई दम नहीं है, जो आंदोलनकारी है वो उसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, इसलिए इजराइल को जबरदस्ती इसमें इन्वॉल्व होना पड़ रहा है। उसके बाद जान रहा है इजराइल की पिछली बार जो है रूस उसका मदद करने के लिए आया था, रूस बड़ा देश है तो वो कंट्रोल कर लेगा, लेकिन इस बार रसिया नहीं आ रहा है। रसिया बेचारा अपने अलग टेंशन में फंसा हुआ है यूक्रेन के साथ में। तो अब अगर रसिया यूक्रेन के साथ टेंशन में फंसा हुआ है तो रसिया तो जो दूसरे के अपना मैटर तो सुलझ नहीं रहा है, दूसरे के लड़ाई में जो एक एक बार में दो दो लड़ाई थोड़े ले लेगा किसी से, तो रसिया मना कर दिया। अब रसिया मना किया तो आ गया ईरान। अब ईरान क्या किया कि ईरान अपना यहाँ का जो है सैनिक वैनिक तो जो भेजा सो भेजवे किया, साथ में भेज दिया हिजबुल्ला का जो है लड़ाकू लोग को। अब हिजबुल्ला का नाम सुनिए के जो है नेतन्याहू साहब का तरवा कलहर कपार पर चढ़ जाता है। फिर से वो जो है टेंशन में आ गए। अब वो टेंशन में आ गए तो इजराइल जो है पूरा एकदम सीरिया के ऊपर मार एकदम अटैक किए हुए हैं। तो इरा इजराइल जो है नहीं चाहते हुए भी इस युद्ध में जबरदस्ती शामिल हो गया, होना पड़ा, क्योंकि मान के चलिए कि अगर सीरिया में जो है ईरान का सैनिक आ गया और वो जो है युद्ध को दबा भी दिया जो विद्रोह वहां हो रहा है, तो वो जो है इस बॉर्डर पे अगर वो पहुंच गया तो ये बॉर्डर इजराइल का है, इस बॉर्डर पे अगर ईरान आ जाएगा तो वो टेंशन किसको देगा, इजराइल को। इसलिए इजराइल के पास मतलब ऑप्शन नहीं है कि वो मतलब शामिल इसमें ना हो, उसको कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। अब देखिए आगे क्या होता है। अब इसमें सबसे जो है अगर किसी को जिम्मेदार माना जा रहा है तो वो है तुर्की या टर्की जिसको हम लोग कहते हैं, सबसे ज्यादा जिम्मेदार उसी को माना जा रहा है। कारण कारण है देखिए इजराइल तुर्की का अपना फ़ायदा है। क्या फ़ायदा है? तुर्की दो लोगों का मदद ले रहा है, सबसे पहले समझिए। हयात तहरीर अल शाम नाम का एक ग्रुप है, उसका मदद ले रहा है और साथ में सीरिया की जो सेना है उसका मदद ले रहा है। दो लोगों का मदद लेके वो क्या कर रहा है, कुर्द जो है एक यहाँ पे जगह है जो जो किसके कंट्रोल में है, कुर्दिश वर्कर पार्टी के कंट्रोल में है, कुर्द नाम का जगह है, कुर्द। अब ये जगह है कुर्दिश वर्कर पार्टी के कंट्रोल में। ये लोग क्या करता है, तुर्की के अंदर में आजादी का डिमांड करता है। तो तुर्की चाहता है कि इन लोग को दबा दिया जाए, तो इन लोग को दबाने के लिए ये हयात तहरीर अल शाम और सीरिया की सेना का मदद लेता है। अब उसी चक्कर में क्या किया है तुर्की, ऐसा कहा जा रहा है कि सीरिया में जो है घुसा दिया है आंदोलनकारी लोग को, जो कि इन लोग को खत्म कर दे। अब इन लोग को खत्म करने के चक्कर में यहीं पे जो आपका अलेप्पो था और अल सफीरा जगह था, वो जो है आंदोलनकारियों के कंट्रोल में आ गया है। और उसी के चक्कर में वहाँ ईरान भी घुस गया, ईरान घुसा तो इजराइल को भी इंटर करना पड़ा। अब इस तरीके से मिडिल ईस्ट वापस से पूरा जो है एकदम टेंशन में आ गया है।